दोस्तों, स्वागत है आपकी shweta ki deshi kitchen में। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही टेस्टी रसगुल्ले की रेसिपी लाई हूँ। और ये मैंने खोए से नहीं बनाए हैं, ये बस जो पाउडर आता है पैकेट में मैंने उसी से बनाए हैं। बहुत ही अच्छे बन के तैयार होते हैं, मावे की तरह ही लगते हैं। आप लोग भी बनाइएगा, बहुत टेस्टी हैं। इसके लिए मैंने सबसे पहले चीनी ले ली है। चीनी मैंने तीन कटोरी इसी नाप से ली थी, किलो के हिसाब से लेंगे तो ये होगा एक किलो। और मैंने उसी के हिसाब से तीन कटोरी पानी ले लिया है। जिससे मैंने चीनी ली है तीन कटोरी, उसी से मैंने पानी ले लिया है तीन कटोरी। आप नाप के अकॉर्डिंग ही लीजिएगा। अब मैंने गैस को चालू कर दिया है। अब गैस आपको ना तेज़ में ही अभी रखनी है, लेकिन बराबर चम्मच जो चमची है वो चलाते रहना है, नहीं तो चीनी नीचे लग जाएगी। उसके बाद मैंने इलायची ले ली थी। आप इलायची की जगह केसर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इलायची ही डालती हूँ। तो मैंने जो रसगुल्ले बनाना है उसके लिए और चाशनी दोनों के लिए मैं इलायची कूट रही हूँ। तो मैंने आठ से दस इलायची ले ली है और उसके बाद मैं उसका छिकल निकाल के एक अच्छा सा दरदरा सा पेस्ट बना लूँगी और कुछ इलायची का पाउडर इसमें हम डाल देंगे चाशनी में और बाकी हम रख लेंगे रसगुल्ले के लिए, क्योंकि जो इलायची का टेस्ट ना रसगुल्ले में बहुत अच्छा आता है। और ये फटाफट बन जाते हैं, क्योंकि हमारा ना अचानक प्लानिंग बन गया घर जाने का, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग फिर बना रही हूँ, क्योंकि पहले से पता होता तो मावा वावा बना लेते। लेकिन इसके भी आप बना के खाएंगे ना, बहुत अच्छा बनता है, बहुत ही टेस्टी होता है। और ये बहुत एकदम इस जो मुलायम सा होता है ना, उसी तरीके से बन के तैयार होता है। देखिए चाशनी भी मेरी बन के तैयार हो गई है। इसमें बस हमें एक चिपचिपापन लाना है, या फिर आप ऐसा देख लीजिए कि जब आप ऊपर से चम्मच गिराते हैं तो एक आधा सा तार बनते हुए आना चाहिए। ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखनी है, हमें एक मीडियम साइज़ का ही रखना है। चाशनी बन के तैयार हो गई थी, वो मैंने साइड में रख दी है। उसके बाद मैंने ये पैकेट लिया था दूध भोग का, उसको मैंने खोल लिया है और इसमें मैंने इलायची डाल दी है जो पीसी हुई रखी थी। ये वाला पैकेट बहुत अच्छा बनता है, इसीलिए मैंने आपको बताया। आप कोई भी जो भी आपका हो उसको यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने आधा गिलास दूध लिया था, थोड़ा सा गुनगुना सा, और उसके बाद मैं उसी से ही इसको लगा रही हूँ आटे को। और इसके बाद हम इसको एक अच्छा सा सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। हमें हार्ड नहीं रखना है। अगर आप हार्ड रखेंगे तो आपके रसगुल्ले अंदर से टाइट रहेंगे। अगर आप इसको स्मूथ बनाएंगे तो अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं और ये बहुत अच्छे लगते हैं। अभी देखिए डो हमारा बन के तैयार हो गया है। अब इसको एकदम जैसे ये खोया होता है ना, उसी तरह ही बनता है और ये बहुत ज़्यादा घी भी छोड़ देता है हाथ वगैरह में भी। आप इसको अगर मलेंगे ना तो आपको महसूस होगा कि इसमें हाँ घी पर जो घी का टेस्ट जैसा होता है ना वो आ रहा है, जैसे खोए में आता है।
अब देखिए इसको हमें अच्छे से मलते हुए इसकी ना छोटी छोटी सी गोलियाँ बना के तैयार करनी है। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, कितना साइज़ का आपको रखना है उसके अकॉर्डिंग बनाइएगा। मैं मीडियम साइज़ ही रख रही हूँ, ना ज़्यादा हमें बड़ा चाहिए ना ज़्यादा छोटा चाहिए, तो मैं उसके अकॉर्डिंग इसको बना रही हूँ। और गोला जो हमें बनाना है विदाउट फटे हुए, जैसे होता है ना साइड में कट सा आता है, वो नहीं होना चाहिए, एकदम अच्छा सा गोल सा बना के तैयार करना है। ये तैयार हो गया है मेरा बन के। इसी तरीके से हमें सारे बनाने हैं। अब अब इसको ना आप एक ही साइज़ की बनाइएगा जितने भी बना रहे हैं। अगर आपको कहीं लग रहा है कि बीच में फट रहा है तो उसको हाथ से दबाते हुए दोबारा से गोल कर दीजिएगा और इसी तरीके से सारे बना के आप तैयार कर लीजिएगा। और ये अगर आपको ऐसा लगे कि नहीं ये फटेगा, ये कुछ नहीं होगा और ये बहुत आराम से बन जाते हैं। आपने रसगुल्ले उसके देखे होंगे खोए के कि उसमें हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है क्योंकि वो ऐसा होता है कहीं फट ना जाए, इसीलिए। देखिए इसमें कितना सारा हाथ में घी भी आ गया है और मैंने इतने सारे बना के तैयार कर दिए हैं। इसके बाद हम कढ़ाई में घी लेंगे। आपको नॉर्मल जिससे भी सेकना चाहते हैं उससे सेकिए। मैंने शुद्ध घी डाला है इसमें और इसके बाद मैं इसको फ्राई करूँगी। और जो गैस है ना उसको ना हमें ज़्यादा तेज़ करना है ना धीमी, मीडियम में ही रखना है, क्योंकि रसगुल्ले अंदर से कच्चे रहेंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। तो आप मीडियम में रखेंगे ना तो बहुत अच्छे से बन के तैयार होंगे। अब इसके बाद आप इसमें पहले मैंने चार ही डाले थे कि कहीं वो ख़राब तो ख़राब तो नहीं हो रहे हैं। और इसको ना चम्मच को हमें बहुत ही हल्के से हिलाना है, क्योंकि जब आप फर्स्ट टाइम में डालेंगे ना थोड़ा सा वो चिपकेगा, लेकिन सेकंड टाइम से सारे चिपकना बंद हो जाएगा, क्योंकि कढ़ाई न्यू एकदम जाती है ना, थोड़ा सा लगने लग जाता है। जब फिर तेल अच्छा सा हो जाता है फिर नहीं कुछ होता है। तो इसको ऊपर से घी डालते डालते आ, इसको सेकिएगा तो फिर ये अपने आप नीचे से निकलने लग जाएंगे। और चारों तरफ से बस आप कलछुली को घुमाते हुए सेकना है। उसके ऊपर जैसे हम पूड़ियों में कर देते हैं इधर उधर, ऐसे नहीं करना क्योंकि ये भी फटने का डर रहता है, तो उस हिसाब से इनको सेकिएगा। और ये देखिए इसको हमने अल्ट पलट करके इस तरीके से कलछुली चलानी है, जिस तरीके से मैं हल्के हल्के चला रही हूँ। या तो आप छोटा सा जो चम्मच होता है ना वो ले लीजिए, अगर आपको बड़े से नहीं करते बन रहा है। अभी देखिए मैंने और इसमें डाल दिए हैं। अभी जो कलर आपको लेना है, जितना डार्क लेना है उस हिसाब से सेकिएगा, क्योंकि रसगुल्ले अंदर से अच्छे से सिक जाने चाहिए, इसलिए मैं उसको ना साइड बाई साइड अच्छे से घुमा घुमा के सेक रही हूँ। जो मैंने पहले डाले थे वो सिक के तैयार हो गए हैं। हाँ, अब इसके बाद मैं दूसरा वाला ये भी अच्छे से सेक ले रही हूँ।
इसमें हमें ना एक अच्छा सा ऑरेंज सा जो कलर आ जाता है ना, वो वाला कलर चाहिए, क्योंकि चाशनी में डालने के बाद उनका कलर बहुत अच्छा दिखता है। और देखिए कोई भी मेरे जो डराच होती है वो नहीं आई है, क्योंकि वो अच्छे से बन के तैयार हो गया था पेस्ट। और ये चाशनी में आप तीन चार घंटे डाल के छोड़ देंगे ना, उसके बाद देखेंगे ना तो अंदर तक चाशनी भर जाती है। ये देखिए सारे बन गए हैं और देखिए अंदर से कितना मुलायम बना हुआ है, बिल्कुल टाइट नहीं है, बिल्कुल वो नहीं है, एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। इसमें मैंने कुछ नहीं डाला, ना सोडा ना बेकिंग सोडा, कुछ भी नहीं डाला है, विदाउट उसके ही बन के तैयार हुए हैं। अब इन सबको हम चाशनी में डाल देंगे। चाशनी अभी थोड़ी गर्म है, ठंडी में बिल्कुल नहीं डालना है, थोड़ा गर्म होनी चाहिए तभी डालिएगा, क्योंकि रसगुल्ले तभी अंदर तक चाशनी ले पाएंगे, ठंडी होगी तो वो नहीं जा पाएगी। अब देखिए इसी तरीके से हमें सारे सेक लेने हैं और सबको डाल देना है। ये देखिए बनके हमारे तैयार हो गए हैं। अभी आपको लग रहा होगा कि चाशनी नहीं भरी है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये बहुत अच्छे तैयार हो जाएंगे। आपको मैं इसको ना कट करके भी दिखाऊंगी, लेकिन मैं जल्दी आपको बता दूंगी। बाकी अगर आप शाम को बना रहे हैं तो सुबह खाएंगे तो बहुत टेस्टी बन, चाशनी भर के तैयार हो जाती है। वैसे तो दो तीन घंटे में ही अच्छा हो जाता है। ये देखिए मैंने एक घंटे के बाद आपको दिखाया है और इसके बाद देखिए कितने अच्छे से इसमें चाशनी भर गई है और बहुत ही टेस्टी लगे थे, खाने में भी बहुत स्वाद बने हैं। आप लोग भी बनाइएगा, अपनी फैमिली को खिलाइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और आप लोगों को हैप्पी दिवाली। ऐसे और न्यू न्यू वीडियो आएंगे। आज के लिए मैं कर रही हूँ आपको बाय बाय।